सबी दोस्तों को नमश्कार मैं हूं सुकदेव कंबोज और आपके अपने चैनल स्टडी शॉट में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों आज लेकर क्या आगे हैं आज के करेंट अफेर्स तो चलिए चर्चा कर लेते हैं ए डबल एस ओ सी एच एम एंटरप्राइज अफ दे सेंच्री अवार्ड हाल ही में किसे परदान किया गया है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह जो संस्ता है यानि ए डबल एस ओ सी एच एम तो इसका पूरा नाम आपको कई बार हो सकता है एक्जाम के अंदर जो डोमेस्टिक प्लस इंटरनेशनल दोनों तरह के ट्रेड्स को क्या करता है प्रमोट करता है यानि दोनों तरह के उद्योगों को जो हमारे देश के अंदर होते हैं और देश के बाहर होते हैं इनको क्या करता है प्रमोट करता है यह संस्ता और इस संस्ता को जो बनाया ग company इसके अंदर registered है और professional company plus professional जो हमारे domestic वेपार करते हैं plus international वेपार करते हैं तो ये संस्ता ऐसे rules and regulation बनाती है ताकि वेपार को सुगम बनाया जा सके यानि easy बनाया सके तो एक तरह का intermediate जो है एक तरह के बिचोलिय का काम करती है किसी भी business और international पर और domestic में अगर कोई policy को किसी चीज़ को समझ नहीं आ रही तो उसको assist करती है उस company को तो ज़्यादा ज़्यादा ये क्या करती है company को membership देती है और जो company इससे जुड़ी हुई है तो वो इसकी help प्राप्त करती है हाल ही में क्या किया गया दोस्तो इसका foundation week मनाया गया है यानि इसका स्थापना दिवस मनाया गया है और स्थापना दिवस को एक week के रूप में यानि 15 से 19 दिसंबर तक के मनाया गया था तो 15 से 19 दिसंबर इसमें क्या किया गया कि PM ने हमारे इसको संबोंदित किया था और enterprises of the century award इसके अंदर दिया गया था अब आप से question यह पूछा गया कि enterprises of the century award इस साल का किसे मिला है लेकिन उससे important यह भी है कि यहाँ इस साल की इसकी theme क्या थी 2020 की जो इसकी theme थी यह भी आप से पूछ सकता है 2020 की theme जो थी India's Resilience आतम निरबर road map towards a US 5 trillion economy तो 5 मोटा मोटा आप याद रख सकते हो कि 5 trillion economy का जो है लक्षे रखा गया है हमारे प्रदानमंतरी दोरा की आने वाले समय में हम 5 trillion economy को क्या कर देंगे cross कर देंगे तो यह 5 दिविस्य है जो इन्होंने program रखा थी यानि 15 से लेकर के 19 December को इसका स्तापना दिवस्य मनाएगा था इसी के अंदर ही enterprises of the century awards से समानित किया गया है और वो समानित किया गया है दोस्तो रतन टाटा को रतन टाटा के बारे में आप जानते ही है कि टाटा समू के में काफी अच्छा काम किया इन्होंने इंडिया के अंदर पहले कार ही लेकर कहा थे कार का concept इन्होंने शुरू किया था इंडियन कार को लेकर कहा थे introduce करी किया था बाद में टाटा ने नो लेकर कहा थे वो इतनी ज़्यादा सफल नहीं हो पाई तो रतन टाटा को यह प्रसकार दिया गया है तो S.H.M. की बारे में हम चर्चा कर चुके हैं कि ये कैसे संस्ता है जो ट्रेड को प्रमोट करती है और द्योगों को प्रमोट करती है और ये 1920 के अंदर स्तापित हुई थी दोस्तो 1920 के अंदर और इसका जो अगर मैं मुख्याले की बात करूँ तो आप सभी को पता है कि नई दिल्ली के अंदर है फिलाल इसके अधिक्ष जो है विनीत अगरवाल है तो बढ़ते हैं दोस्तो अगले कोशन की दरफ इसका सही अंसर हो जाएगा रतन टाटा अगला कोशन भारत का पहला रूफ टॉप सॉलर पावर ट्रेडिंग प्लेटफर्म कहां लॉंच किया ग सोलर पावर जो सिस्टम है यह दोस्तों क्या होता है बड़ी बड़ी जो कमर्शल बिल्डिंग है या जिसकी रूफ का जो यानि च्छत का जो व्यास है वो जादा है वो कोई भी इंडिविजल का घर हो सकता है या कोई कमर्शल बिल्डिंग हो सकती है या रेजिडेंशल ब सकता है तो अभी ये पहले भी हो रहा था तो इसमें कोई नई चीज नहीं है लेकिन अभी क्या किया गया है इसकी खरीद फ्रोक्ति यानि जैसे की शेर बाजार के अंदर जो ट्रेडिंग होती है यानि किसी के पास अगर कोई ज्यादा शेर है तो वो बेज देता है और दूस भी कमर्शल बिल्डिंग है और किसी के पास एक्स्ट्रा अगर क्या है पावर है तो वो क्या कर सकता है उसकी ट्रेडिंग कर सकता है यानि दूसरे को वो क्या कर सकता है और ये सेल कर सकता है और उसके बाद में वो सरकार से भी क्या कर सकता है इसको जमा करवा सकता है और टॉफ्टॉप सॉलर पावर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जा है उत्तर परदेश के अंदर लॉंच किया जा जुका है दोस्तों लेकिन अभी इसका पाइलिट प्रजेक्ट चल रहा है जिसमें बारा परती भागियों को क्या किया क्या है शामिल किया गया है जिसमें नो तो AIJ क्या रहेंगे ग्रहक की भुमिका में रहेंगे और बाकी तीन जो होंगे दूसरे रहेंगे यहीं बेजने वाले होंगे तो इस तरीके से अभी कोई पैसों की इसमें लेंदन नहीं होगी अभी तो पाइलिट प्रजेक्ट है एक तरह का तो लेकिन बाद में इसे क्या कर देगा पूरा पुरी तरह लॉंच कर दिया जाएगा तो भारत का पहला रूफ टॉप सोलर पावर ट्रेडिंग का जो है शुबारंप हो चुका है उत्तर प्रदेश के अंदर यह चीज़ बन चुकी है तो उत्तर प्रदेश के मुख्या मंत्री आपको पता ही है योगी पाल आपको सभी स्टेट के याद होने चाहिए तो यूपी के जो हमारे रज्ययपाल हैं वो अनंधी बैन पटेल हैं कोन है अनंधी बैन पटेल तो तो अनंदी बैन पे टेल जो है वहां के क्या है राज्येपाल है और कारे कारी एक्ष जो इस पावर लेजर के थे वो जैमा ग्रीन है तो यह इतना इस फॉच्जन में इस कोश्चन में इतना ही था दोस्तों सोलर पावर ट्रेडिंग का शुबारंग हो चुका है उत्तर इज ओफ डूइंग बिजनस की ताजा रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंकिंग आपसे पूछी गई है अब यह होता क्या इज ओफ डूइंग बिजनस दोस्तो इज ओफ डूइंग बिजनस क्या है एक तरह की रिपोर्ट है, रिपोर्ट जारी करता है कौन? वर्ड बेंक, तो वर्ड बेंक हर साल क्या करता है? रिपोर्ट जारी करता है जिसके अंदर ease of doing business यानि किसी भी देश के अंदर बिजनस को शुरू करना कितना easy है, कितना मुश्किल है तो ये चीजों की वो रिपोर्ट त्यार करता है इसका अभी 17 संसकरन लाँच किया गया है यानि 17 रिपोर्टें इसकी आ चुकी है तो 17 रिपोर्ट के अंदर भारत की रैंकिंग इसमें डिसाइड की गई है उससे पहले बात कर लेते हैं कि इसमें क्या होता है दोस्तों 190 देश भाग लेते हैं तो 190 देशों की क्या की एकनॉमी को क्या किया जाता है जो वहाँ पे निगरानी रखी जाती है कि वहाँ पे बिजनस करना यानि ease of doing बिजनस जो है कितना आसान है कितना मुश्किल है इसमें कुछ पैरामेटर्स रखे जाते हैं और इस पैरामेटर्स के अधार पर ही क्या किया जाता है कि वहाँ पर ये डिसाइड किया जाता है कि किसी भी देश के अंदर बिजनस करना कितना आसान है जैसे अगर मैं बात करूँ तो इसमें mostly 10 OUTPICS पर ज़्यादा दौर दिया जाता है इंडिकेटर्स ऐसे हैं जैसे मानलो अगर हम बात करें तो वहाँ पर कुछ एक जो इंडीकेटर pois पर हम चर्चा कर लेते हैं कि कीसी डेश में स्टार्ट करना vigजनस स्टार्टिंग यानि स्टार्टिंग किसी business की कितनी आसान है यानी वहां का क्या procedure है कितने टाइम में वहां पे start हो जाता है और दूसरी बाद जो वहां का construction है दूसरा point जैसे मानलोg construction अगर किसी द्योग दंदे को लगाना है किसी business को वहां पे start होना है तो उसकी construction में कितनी permission लेनी पड़ती है कितना time लग जाता है क्या cost लगती है और उसके बाद में जैसे मालो electricity का जो connection है electricity का connection कितनी दिर में मिल जाता है और वहाँ की जो property matter है registering property तो ये भी एक indicator है उसके अंदर की वहाँ की property मतलब वहाँ जाकर कि property लेगा तो वो कितनी दिर में register हो जाएगी और फिर उसके बाद जो है काफी और parameter है जैसे credit facility credit facility यानि lawn कितना easy मिल जाता है तो उसके बाद जो है tax system को देखा जाता है ये कुछ एक indicators हैं जिसके दार पर ये report त्यार की जाती है तो दोस्तों EODB की जो report त्यार की जाती है वर्ड बैंक द्वारा इनी indicator को देखकर की त्यार की जाती है और इस पर हम चर्चा करें तो इस में first ranking जो है वो है New Zealand की New Zealand जो है प्रथम देश है जहां पर कि क्या ये जो है 0.5 days में almost क्या है कोई भी बंदा अपना जो क्या कर सकता है वैपार शुरू कर सकता है जबकि भारत के अंदर जो ranking दी गई है अभी कुछ ranking में सुधार हुआ है तो ease of doing business की ranking फिलाल जो है 63 number है जबकि जो चीन है उसकी ranking में थोड़ा सा गिरावट आई है तो 85 number पे पहुंच सकता है चीन की मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये भी question आप से पुछा जा सकता है क्योंकि हमारे पडोसी देश है और चीन विकासील देश है एक तरह का तो 85 number पर चीन है और 63 number पर हम पहुंच चुके है 63 number जो है हमारा 190 देशों की सूची है ये 190 देशों की report में ease of doing business जो world bank द्वारा एक report त्यार की जाती है उसमें 63 जो है हमारे को rank मिला है और इस साल की जो theme है वो theme है दोस्तो comparing business regulation in 190 economies तो ये आपको बता चुका हूँ मैं सारी चीजें और first rank की अगर मैं easy है business शुरू करना और सबसे easy है New Zealand के अंदर तो factors जो इसके अंदर के जाते हैं वो आपको मैंने बता दी है world bank की report होती है ये और फिलाल जो मुख्याले है world bank का ये बहुत बार general question है तो मुख्याले है Washington DC के अंदर Washington DC के अंदर क्या है सियुक्ति जो USA के अंदर पाया जाता है यानि सियुक्तराज्य अमेरिका के अंदर Washington DC है और अहां पर world bank का हमारा मुख्याले है तो बहुत तो इतनी बात हो गई अब बढ़ते हैं अगले question की तरफ अगला question जो आ रहा है आपकी screen पर उस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं Asian water development outlook 2020 advancing water security across Asia and the Pacific के अनुसार कितने लोगों के पास स्वच जलापूरती का अभाव है तो यह report क्या त्यार की गई है दोस्तों और यह report त्यार की गई है जो हमारी ADB के दोरा ADB आपको पता होगा Asian development bank है और यह Asia क्षेतर के अंदर जितनी भी credit facility है lawn की जो स्विधा है वो परदान करता है ADB बैंक और काफी बड़े बड़े जो projects इंडिया के अंदर उसको भी finance करता है तो ADB के बारे में यह बात हो गई और ADB ने ही report यह दिया है water crisis पर लेकर के और water crisis को लेकर के कितनी लोगों के पास क्या है जलापूरती का अबाव है तो general question एक बन रहा है तो इस पर कुछ ज़्यादा चर्चा करने वाली बात है नहीं तो 2.1 billion उसने काया कि ऐसे लोग है पूरे अपने यहाँ पर जो एशिया के अंदर जिसको क्या क्या है स्वच जल की अपूरती नहीं हो पर ही तो लगबग यह इसमें ग्रामिन क्षेत्र के डेड़ अरव लोग आते हैं जबकि शहरी शेत्रों में 600 million लोग ऐसे हैं एशिया परशांत क्षेत्र के अंदर क्योंकि एशिया के अंदर ही रिपोर्ड यह त्यार की गई है तो यह अपने आप में कोशन अच्छा हो सकता है आने वाले दिनों में तो फिलाल इसका 2.1 billion इसका अंसर है बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन आ रहा है इसका उद्गाटन जो है कहां किया गया है तो यह आप से पूछा गया है इस पर चल्चा कर लेते हैं भारत की पहली जो है हाईपर सौनिक टैनल का उद्गाटन किया गया है अभी यह बात कर लेते हैं पहले कि इसका उद्गाटन किसके द्वारा किया गया है इसका उद्ग किया है इसका उद्गाटन किया है और यह है क्या देश की पहली है तो इसलिए important question है कि भारत की पहली hypersonic wind tunnel का friction स्वीधा अब यह है क्या दोस्तों यह actual में है कि भारत की पहली यह क्या है उन्नत hypersonic wind tunnel है जिसकी friction friction swida यानि कोई भी अगर हमारे jet विमान बनता है जो hypersonic power से है तो hypersonic power रखता है या कोई भी ऐसी missile मना जती है आपको पता है कि hypersonic missiles भी इंडिया के अंदर त्यार की जा चुकी है और hypersonic missiles है या कोई भी jet है तो उनका पुर friction ही क्या किया जा सकता है इस तरीके का जो है वहाँ पर प्लेटफर्म जो है launch किया गया है तो वहाँ पर प्रिक्षन को दिया गया है तो वहाँ पर friction किया जा सकता है तो यह देश का पहला है और यह तियार किया किया है इसका उद्रगान किया है तो तो तेलंगाना आपको पता है कि नमीन राजे है तो यह भारत की पहली hypersonic wind tunnel का क्या किया गया वहां पर friction किया गया तो इसमें इतनी सी बात है अगला question जो आ रहा है आपकी screen पर अंतराष्ट्ये मानव एकता दिवस अंतराष्ट्ये मानव एकता दिवस कम मना जाता है ये भी general question है तो इसमें चर्चा करने वाले कुई ऐसी बात नहीं है लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि अंतराष्ट्य मानव एकता दिवस जो है आपका क्यों मना जाता है तो लोगों के अंदर भेद भाव को दूर करके जो है international इसको इंग्लिश के अंदर बोलते है International Human Solidarity Day जो अभी हाली में मना जाए गया है दोस्तों और मनाया जाता है दोस्तों ये 20 दिसम्बर को इसमें इतनी चर्चा है कि ये 20 दिसम्बर को मनाया जाता है में में बात इसके ये है और मानव एक जुटता दिवस इसको बुला जाता है और ये 2006 से मनाया जा रहा है तो 2006 से मनाया जा रहा है और इसका उदेश्य जो है वही है कि लोगों में गरीबी नमुलन करना उनको पुतसाइद करना एक जुट होकर के रहना और जो अपनी भूमिका जो है समाज के अंदर पहचानना ये सारी चीजे हैं जो इस में क्या किये जाती है इस वीक के अंदर इस जब इसको सप्ता को मना जाता है और इस दिन को मना जाता है अंतराश्य मानम एकता एक जुटता दिवस के रूप में जाता है तो बाईस दिसमबर ही अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन भी एक जनरल कोशन है इसमें चर्चा करने वाली बात नहीं है लेकिन हाली में अगर एक्जाम है तो आपका ये कोशन पूचा जा सकता है तो अस्त्र MK1 मिसाइल IMSAS बोस सिस्टम जिनमें सशस्त्र बलों को सौप दिया गया है किस संगठम तवारा विक्सित किये गये हैं आतम निर्बर कॉंसेट जो है मोधी जी ने चलाया है तो उसकी तरफ ही जो है इंडिया बढ़ रहा है और अभी जितनी मिसाइल्स हैं और सिस्टम जो है हमारी जो सेना के वो हमारे देश के अंदर स्वदेशी सिस्टम त्यार किये जा रहे हैं और इसी संदर में DRDO जो है हमारा जो की रक्षा परणाली को विक्सित करने वाली एक संस्ता है DRDO और DRDO ने ही क्या सिस्टम त्यार किये हैं जो तीनों के लिए जो हमारे तीनों तरह की सेना है उनको एक स्वदेशी मिसाइल IMSO और BOSS सिस्टम जो है तीनो नो सेना के लिए एक एक परणाली जो त्यार की गए है वो जो है सौंप दी गई है और ये विकास किया गया है DRDO के दोबारा तो दोस्तों ये बन रहे थे कोशन आज के अमीद करता हूँ आपको कोशन ये अच्छे लगे होंगे और इसी तरीके कोशन हम लेकर करके आते रहेंगे जो कि आपकी प्रिक्षा की दृस्टी से काफ़ी इंपोर्टेंट रहेंगे तो अगर अच्छी लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर और लाइक करना ना बूले धन्यवाद दोस्तों